पानाति पाता विर्मनी जिक्खाप दंस्मादियोई पानाति पाता विर्मनी जिक्खाप दंस्मादियोई धमपद गाथा कथा नंबर 109109 सहस वग्गो अभिवादन सीलस्य निच्चं वड़ा पचायनो चत्तारो धंब वड़ंती यह जो कथा है जो कहानी है यह है दिगायो कुमार की कुमार माने बच्चा होता है जो मालवक होता है मालवक को आज की समय में आप नवयूवक या मालविका का मतलब है नवयूविका यंग और जो कुमार है उसको यंग से जो छोटा बच्चा होता उसको कुमार करके बूला जाता है एवार कुमार यंग को भी बूला जाता है तो कुमार माने एक तैसे छोटा बच्चा है एक वार एक ग्रस्त माता पिता अपने एक कुमार बच्चे को लेके चोटे 7-8 साल के बच्चे को लेके भगवान बुद्ध के विहार में जाते हैं जहां भगवान बुद्ध दिख्षा देशना देते हैं और विहार करते हैं वहाँ वो नमस्कार करते हैं अभिवादन करते हैं और बच्चा अभी बादन नमस्कार नहीं करता ये बात देख कर वड़ा थोड़ा सा अजीव लगता है तो वहाँ जो माता पिता होते हैं उन्हें बड़ी शर्मिंदी की महसुस होती है वो बच्चे को नमस्कार के लिए बोलते हैं मगर नमस्कार का संसकार तो सिखाया नहीं इसमें अगर सिखाया होता तो वंदना करता नमस्कार करता बच्चा थोड़ा जैसा संसकार उसको देंगे वैसा ही उसको आता है तो उसके वेवार को देखकर और चेक करकर जो वहाँ भिक्कु संग होता है उसे थोड़ी सी हरानी होती है और वो कहते हैं कि भगवन ये तो जिस तरह से इसका वेवार आचार वेवार पल रहा है इसकी आयू ज़्यादा तो रहेगी नहीं इस आयू के ज़्यादा ना होने से माता पिता चिंतित हो जाते हैं कि मेरा जो बेटा है वो ज़्यादा आयू का नहीं रहेगा और सभी माता पिता चाहते हैं कि उनका बेटा भगनवान, भगवा, भगवान, भागवान उनको जो गाथा और जो नियम बताते हैं उस नियम से आयू बढ़ती है ऐसा धंपद में 109 में गाथा कथा में बताया गया है कुछ जगे ये जो कथा है जो मैंने आपको सुनाई है बड़ी चमतकारिक रूप से दर्ज की रही है चमतकारिक रूप से इसलिए है क्योंकि वो कहते हैं कि भगवान बुद्ध ने देखा और कहा कि ये जो बच्चा है ये तो साथ दिन के अंदर मर जाएगा और फिर वो बड़े चिंदित होते हैं फिर सारे भिकूँ वहाए खटे होते हैं और फिर गोला बना के घिर के वहाँ पे 55 पाट का जाब करते हैं जब करते हैं और फिर कहते हैं अब इसकी आईू बड़ी हो गई एक यख है यख इसको मार देता अब यख नहीं आया वो चला गया और अब ये जीएगा फिर पूछने कितना जीएगा तो भगवान बुद्ध कहते हैं कि अब ये 120 वरस जीएगा दरसल भगवान बुद्ध ने कोई चमतकार आज तक की डेट में ना किया क्योंकि मनुस्यते चमतकार कहीं होते भी नहीं है मगर आचार वैवार बदलने से या नियम बदलने से या जीवन का खानपान बदलने से या जीवन को बदलने से आयू कम ज़्यादा हो जाती है ये बात सच है कोई आदमी सराब पिएगा तो उसकी आयू कितनी भी ज़्यादा हो मगर सराब पी के जल्दी मरेगा ही और कोई जहर खाले, तो 120 वर्सकी कोई आयू बाला भी मर जाएगा, 120 सेकंड में और कोई आदमी बीमार है और अपना एलाज कराये तो उसकी आयू बर जाएगी, अग्र उसका एलाज ठीक है तो किसी आदमी को अगर ठंड लगती है ठंड में उसकी आयू कम है तो गर्मी में चला जाए तो उसकी आयू बढ़ जाएगी कोई आदमी को खाना नहीं पच रहा है और वो ऐसी दवाई खाले खाना पचे तो उसका सरीर बलिष्ट हो जाएगा किसी आदमी का सरीर अगर बलिष्ट है और वो ऐसी दवा खा ले या ऐसी वातावल में चला जाए या उसको खाना ना ना मिले तो वो कमजर हो जाएगा, मर जाएगा, ठीक पेड़ पौध ही की तरह है पढ़ने से या पढ़ाने से या जाब करने से किसी का कोई भ़ा नहीं कर सकती भगवान बुद्ध ने कभी जीवन में पाठ के लिए, सूथ के लिए, जब के लिए, कहा ही नहीं है उन्हें ने प्रक्टिस करने के लिए कहा है तो इस गाता में देखें कि वो क्या कह रहे है बेसिकली अभी वादन सीलस से निच्चन वुड़ा पच्चाइन्यों अभी वादन सीलस से यानि अभी वादन का सील को अभी वादन का सील क्या है किसी भी व्यक्ति का आप अभी वादन करें जो आपसे बड़ा है जो जानकार है उसका अच्छत करें उसका मान करें उसका सम्मान करें इस नियम को अपनाए निचंग माने निट्टे यानि रोज गुड्धा पच्चाईनियों गुड्धा माने ब्रद्ध हो गया, बुड़ा हो गया, जानकार हो गया पच्चाईनियों का माने जो पच्च चुका है, पक चुका है ऐसा व्यक्ति का जिसका आपको सम्मान करें, मान करें इसकी बात को मानें जो गुड़ा है ज्यादा उमर का है समझदार है पक चुका है पक का मतलब है ज्यानवान है पक चुका है चत्तारो धम्मा वड्टन्ती तब क्या होगा चत्तारो धम्मा वड्टन्ती आपके चार प्राकर्टिक चीजें बढ़ेंगी बढ़ती हैं कौन कौन सी है आयू वर्णो सुखंग बलंग एक तो आपकी आयू बढ़ती है यानि कि उमर बढ़ती है एक आपका वर्ण आपका चेहरे का जो रंग है वो बढ़ता है आपका नूर बढ़ता है चेहरे का रंग का मतलब है कि आपकी ख्याती चावत बढ़ती है आपका नूर बियम से अभिवादन करें और उनकी बात को मानें उनकी experience का फाइदा उठाएं तो आपका आयू बढ़ेगी आपका बल बढ़ेगा आपका सुख बढ़ेगा और आपकी ख्याती बढ़ेगी और ये वास्ता में बढ़ती भी है अगर आप अपने घर के बुजर्ग का या औरो की जो बुजर्ग हैं उनका अगर मान समान करेंगे तो वो चार तरफ आपकी परसंसा करेंगे वो कहेंगे के देखो फलाने का जो बच्चा है वो बहुत ज्यादा अच्छा है और वो बहुत ही सज्जन है और इससे आपकी चार तरफ ख्याती बढ़ेगी ख्याती का मनदब आपकी साहिता करेंगे तो आपका सुख बढ़ेगा और सभी लोग आपके साथ खड़े होंगे तो आपका बल बढ़ेगा यह नेच्रल फिनोमीना है कहीं कोई पार्ट करके चमतका भगवान बुद्धने कभी नहीं किया इसको ध्यान लगें धन्यवाद आप सभी से यह नेविदन है कि अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो ओडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे, या link को कहीं भी share कर सकते है कहीं भी चला सकते है आप YouTube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते है इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उनी की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद तम्मम सेनम गच्छामी संगम सरेनम गच्छामी संगम सेनम गच्छामी तू थियंपी बुद्धं सेनम गच्छामी तू थियंपी धन्मम सेनम गच्छामी तू थियंपी धन्मम सेनम गच्छामी तू थियंपी धन्मम सेनम गच्छामी दूठियों पी सन्णों सर्णानु, दुहियं पी सन्धम सर्णान्ग चच्चानु तर्थियं पी बुद्धों सर्णान्ग चचानु ततियम् पी गुतं सर्मं कच्छामी ततियम् पी धम्ममर सर्मं कच्छामी ततियम् पी गुतं सर्मं कच्छामी ततियम् पी संदों सर्मं कच्छामी कामेस मिच्च चरविर्मनी सिक्खापदं स्माधियामी